तो बैठक की शुरुआत हो चुकी है, लेकिन बैठक से पहले राहुल गांधी ने पार्टी कार्यालय पहुंचकर क्या कुछ संबोधित करते हुए कहा, आइए आपको वो सुनवाते हैं।
हिंदुस्तान को तोड़ने का काम कर रही है, नफरत फैलाने का काम कर रही है, हिंसा फैलाने का काम कर रही है, और कांग्रेस पार्टी जोड़ने का काम कर रही है और मोहब्बत फैलाने का काम कर रही है। क्योंकि आप जानते हो, आप बहुत अच्छी तरह जानते हो कि नफरत को नफरत से नहीं काटा जा सकता है। नफरत को सिर्फ मोहब्बत काट सकती है और हम नफरत से लड़ते हैं, इसलिए हम मोहब्बत की बात करते हैं। एक साथ मिलकर हम बीजेपी को हराने जा रहे हैं। आपने देखा होगा कर्नाटक में बीजेपी के नेताओं ने बहुत लंबे भाषण किए, हर कोने में घूम लिए और नतीजा आपको दिख गया कर्नाटक में क्या हुआ, देखा आपने। तो बीजेपी कह रही थी कि उनकी बहुत भारी जीत होगी और नतीजा आपने देख लिया। जैसे ही कांग्रेस पार्टी एक साथ खड़ी हो गई, वैसे ही कर्नाटक में बीजेपी गायब हो गई। और मैं आपको इस स्टेज से कह रहा हूं, इस स्टेज से कह रहा हूं, तेलंगाना में, मध्य प्रदेश में, छत्तीसगढ़ में, राजस्थान में आपको बीजेपी नहीं दिखाई देगी, कांग्रेस पार्टी जीत के दिखाएगी। पूरा देश समझ गया है कि नरेंद्र मोदी जी बीजेपी का मतलब सिर्फ 2-3 लोगों को फायदा पहुंचाना, देश का पूरा का पूरा धन उनके हवाले करना। कांग्रेस का मतलब गरीबों के साथ खड़ा होना, गरीबों के साथ मिलना, गले लगना और गरीबों के लिए काम करना।
तो राहुल गांधी ने क्या कुछ कहा वो आपने सुना। और चलिए सीधा रुख करते हैं न्यूज रूम का। अंजलि भंडारी मेरी सहयोगी जुड़ गई हैं ज्यादा बातचीत और ताजा अपडेट्स के साथ। अंजलि, ये अपने आप में काफी ज्यादा महत्वपूर्ण बैठक है, इस लिहाज से भी चूंकि तमाम जो राजनीतिक दल इकट्ठा हुए हैं वो कभी ना कभी एक दूसरे के खिलाफ लड़ते दिखाई दिए हैं, उनकी विचारधारा भी अलग अलग है, लेकिन एक मुद्दा 2024 में बीजेपी की सरकार को हटाओ, सत्ता परिवर्तन हो, इस मुद्दे पर, इस मसले पर तमाम विपक्षी पार्टियां आज एकजुट होने का प्रयास करें। कितनी महत्वपूर्ण बैठक आज की?
रितेश, ये सवाल यहाँ पर इसलिए महत्वपूर्ण हो जाता है कि ये एकजुटता तो है, लेकिन ये एक मंच पर एकजुटता देख पाएंगे या नहीं, क्योंकि इससे पहले जब भी कई बार चुनाव हुए हैं, खासकर लोकसभा चुनाव हुए हैं, तो ये गठबंधन का जो जिन है वो हमेशा निकलकर सामने आता है। इस बार भी आया है, लेकिन अब सवाल यहाँ पर ये कि बैठक जो हो रही है, क्या अपने ऑफिशियल एजेंडे यानी कि BJP की सरकार को केंद्र से हटाना, इस तक पहुंच पाएगी या नहीं, ये संशय बना हुआ है, क्योंकि सभी पार्टियों के अपने अपने एजेंडे हैं। हमने अपने दर्शकों को सुनाया अभी राहुल गांधी का बयान, जिसमें उन्होंने पूरे उसमें एक बात का जिक्र आपने भी देखा होगा कि उन्होंने कहा है कि कांग्रेस BJP को हटाएगी, कांग्रेस BJP का विकल्प है कांग्रेस, जबकि यहां पर ये गठबंधन जो है, जो ये पूरा महागठबंधन है, वो बनाने चले हैं। अगर राहुल गांधी के जहन में ये तस्वीर साफ है कि गठबंधन BJP को हरा सकता है, तो शायद मन से उनका ये जरूर बोलना हो सकता था कि जो महागठबंधन विपक्षी पार्टियों का होने जा रहा है वो इस BJP को जड़ से हटाएगी इस केंद्र से। खैर, अब आगे बढ़ते हैं, क्योंकि आज जो बैठक हो रही है 17 दलों की, जेडीयू और आरजेडी को मिलाकर ये 17 दल हैं जो कि ये बैठक कर रहे हैं। मेजबानी जेडीयू और आरजेडी कर रही है। अब सवाल ये कि इसमें कौन कौन शामिल हुए हैं। कांग्रेस की तरफ से यहाँ पर शामिल हुए हैं, आम आदमी पार्टी की तरफ से शामिल हुए। खैर, जब आम आदमी पार्टी अरविंद केजरीवाल जब यहाँ आ रहे थे तो पूरे बिहार में जो पोस्टर चस्पा हुए हुए थे वो भी सबने देखा। हालांकि बाद में क्लैरिफिकेशन आया कि ये किसी और के तौर पर लगाए गए हैं, ये आम आदमी पार्टी की तरफ से ऑफिशियली इस तरीके के पोस्टर नहीं है जिसमें वो एक तरफ NitishKumar को दिखाकर वो बताया गया था कि वो मोदी के बी टीम है और अरविंद केजरीवाल की एक बड़ी सी फोटो लगाई हुई थी, उसमें कहा था कि भैया ये ही विकल्प है, जबकि यहाँ पर गठबंधन के लिए आगे बढ़ रहे थे। अब खैर आगे बढ़ते हैं, क्योंकि आम आदमी पार्टी का रोना यहाँ पर यह है कि दिल्ली में हमारे प्रस्ताव को जो है कांग्रेस समर्थन करे तो हम भी इस बारे में सोचे। दूसरी तरफ कांग्रेस की अगर ममता बनर्जी की तरफ से अगर किया जाए, तृणमूल कांग्रेस, उनकी तरफ से भी एक शर्त यहां पर रखी गई है कि भाई हमारा समर्थन यहां पर तभी मिलेगा जब कांग्रेस अन्य राज्यों में तृणमूल कांग्रेस के जो समर्थित उम्मीदवार होते हैं उन्हें समर्थन दे और बंगाल में वो तृणमूल कांग्रेस के अगेंस्ट में ना खड़े हो। तो ये तमाम ऐसी शर्तें हैं जो अलग अलग दलों की तरफ से जो आज का चर्चा का विषय बनेगी। इसलिए मैं कह रही हूं कि ये आज जो बैठक हो रही है वो अपने ऑफिशियल एजेंडे तक पहुंच जाए, ये यहाँ पर देखना होगा, क्योंकि यहाँ पर अलग अलग पार्टियां जो हैं अलग अलग वो अपने जो एजेंडे हैं वो यहाँ पर लेकर पहुंची है। सबसे इंपॉर्टेंट बात यहाँ पर ये जो हर बार महागठबंधन जब भी होते हुए इनकी सुगबुगाहट होती आई है तो एक चीज की कमी यहाँ पर देखने को मिली है कि भाई नेतृत्व कौन करेगा, सीटों का बंटवारा कैसे होगा। ये ऐसे कुछ सवाल है जो कि गठबंधन में आने वाली हर एक पार्टियों, हर एक नेतृत्व को पता है, पार्टियों को पता है कि नेतृत्व अगर तय भी हो गया तो सीटों का बंटवारा कैसे होगा।
जी बिल्कुल, सीटों का बंटवारा बेहद ही पेचीदा कहीं ना कहीं ये वो सवाल है जिसका जवाब निश्चित तौर पर वक्त के साथ मिलेगा अगर गठबंधन कोई होता भी है तो। 5 तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं किस तरह से जो तमाम बड़े बड़े नेता आज पहुंचे हैं उत्तर से लेकर दक्षिण तक के।
खड़गे राहुल गांधी पहुंचे, AkhileshYadav पहुंचे, उद्धव ठाकरे, सीताराम येचुरी, अरविंद केजरीवाल को भी आप इन तस्वीरों में देख सकते हैं। तो कुल मिलाकर 15 से 17 जो कुल पार्टियां हैं जिसमें आरजेडी और जेडीयू मेजबानी कर रही हैं, 15 पार्टियां जुटी हैं विपक्ष की ओर से, इस लिहाज से काफी ज्यादा महत्वपूर्ण है। अंजलि कह रही है कि जो बड़ा सवाल है वो ये कि सीटों का बंटवारा क्या होगा, चूंकि इस तरह के पोस्टर आज भाजपा कार्यालय के बाहर लगे हैं बिहार में, जहां पर राहुल गांधी का मजाक एक तरह से उड़ाया जा रहा है, कांग्रेस पार्टी का एक तरह से तंज कसा जा रहा है। कहा यह जा रहा है कि बंगाल में ममता बनर्जी कहती हैं कि बंगाल छोड़ दो, दिल्ली और पंजाब को लेकर आम आदमी पार्टी ने कह दिया कि वहां से हट जाइए। अगर ऐसे में जब इतने कठिन परिस्थितियां, इतनी राह जो है मुश्किल है 2024 की, अगर उसके बावजूद भी अगर तमाम दल इकट्ठा हो रहे हैं तो अपने आप में काफी महत्वपूर्ण हो जाता है। लेकिन राहुल गांधी ने यह भी कहा है कि हम एक साथ मिलकर हराने जा रहे हैं 2024 में BJP को। अंजलि, बड़ा सवाल यह भी है कि क्या सारे साथ आ पाएंगे, क्योंकि अभी तो शुरुआत ही है, सीटों का मसला फंसेगा, उसके बाद अपनी अपनी विचारधारा है। इसमें महत्वपूर्ण यह है कि जब महत्वाकांक्षी है, जो तमाम महत्वाकांक्षाएं हैं जिन नेताओं की, वो प्रधानमंत्री बनना चाहते हैं, क्या वो ओवरकम हो पाएगी?
बिल्कुल, यहाँ पर इफट की समस्या हर पार्टी में बनी हुई है, क्योंकि इस महागठबंधन में वो भी विपक्षी पार्टियां हैं, वो भी राजनीतिक पार्टियां हैं जो कभी कुछ राज्यों में शायद एक साथ मिलकर उन्होंने सरकार बनाई और फिर वो गठबंधन टूट गया। मैं बात कर रही हूँ महाराष्ट्र की। अब खैर वहां पर जो कुछ हुआ था वो भी सबने वहां पर देखा, लेकिन अब जब यहाँ पर एक साथ महागठबंधन का जिक्र आता है, 2014 में हमने देखा था रितेश कि महागठबंधन की जो जिन है वो उस दौरान भी निकला था और कैसे धराशाही हो गया था, क्योंकि नेतृत्व का ही समझ नहीं आ रहा था। और अब सवाल यहाँ पर यह है कि अभी भी सारी पार्टियां जो विपक्षी पार्टियां हैं वो एकजुट नहीं है। मायावती की तरफ से पूरी तरीके से दरकिनार किया हुआ है कि वो इस महागठबंधन में शामिल नहीं है। अब सवाल यहाँ पर यह उठता है कि ये जो तमाम पार्टियां, विपक्षी पार्टियां एकजुट हुई हैं, उनके अंदर के बीच के जो मतभेद है वो किस तरीके से दूर करेंगे। नेतृत्व की बात यहाँ पर आएगी तो नेतृत्व जो है वो किसके हाथ में होगा? प्रधानमंत्री का तो छोड़िए, यहाँ पर अगर बात अलग अलग राज्यों की यहाँ पर की जाए और सबसे बड़ी बात कांग्रेस का, अगर कांग्रेस का प्रदर्शन तमाम राज्यों में देखा जाए तो अभी राजस्थान या फिर हिमाचल या फिर कर्नाटक को अगर छोड़ के अन्य राज्यों में देखा जाए तो मुझे नहीं लगता कि कांग्रेस का प्रदर्शन यहां पर कुछ खास हुआ है, आगे बढ़ा है, चाहे जितने भी चुनाव रहे हों। अब ऐसे में हर किसी अलग अलग पार्टी का प्रभुत्व जो है वो अलग अलग है।